हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा पाँच के विषय हिंदी के सप्ताह चौदह की वर्कशीट को Solve करेंगे, जो कि उत्तरी दिल्ली नगर निगम के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है, वे दिन भी क्या दिन थे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, दिए गए शब्दों के बहुवचन लिखिए। तो बच्चों, यहाँ पर फर्स्ट है पुस्तक। तो पुस्तक का बहुवचन है पुस्तकें। अलमारी, अलमारियाँ, छुट्टी, छुट्टियाँ, स्त्री स्त्री शब्द का बहुवचन है स्त्रियाँ, मशीन, मशीनें, पुस्तक पुस्तक का होगा पुस्तकें। नेक्स्ट है लड़की लड़की शब्द का बहुवचन है लड़कियाँ, गलती गलती का है गलतियाँ। शब्दों का पिटारा। प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों को हिंदी वर्णमाला के क्रम अनुसार व्यवस्थित करते हुए तीन तीन बार लिखिए। तो बच्चों यहाँ पर शब्द हैं टेलीविज़न, सामग्री, शिक्षक, अध्यक्ष, गृह कार्य, संभव, परीक्षा, विद्यार्थी। तो बच्चों पहला शब्द वर्णमाला के अनुसार कौन सा है? अध्यक्ष। तो यहाँ पर लिखेंगे तीन बार अध्यक्ष। नेक्स्ट आएगा बच्चों गृह कार्य, उसके बाद टेलीविज़न, परीक्षा, उसके बाद बच्चों कौन से अक्षर का क्रम है? विद्यार्थी, उसके बाद होगा शिक्षक, सामग्री और बच्चों सबसे लास्ट में होगा संभव। तो बच्चों इन शब्दों को लिखने के लिए आप अपने पास वर्णमाला रखेंगे और उसमें से देखकर सभी शब्दों को समझेंगे कि किस तरीके से इन्हें यहाँ पर लिखा गया है, कि कौन सा शब्द जो है वर्णमाला में पहले आता है, उसके बाद में यहाँ पर जो शब्द दिए गए हैं उनमें से कौन सा उसके बाद है। तो इस तरीके से आप इसे पूरा करेंगे। अब है बच्चों क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। प्रश्न है रोहित को पुस्तक कहाँ मिली? तो आंसर है रोहित को पुस्तक अपने घर में पड़े पुराने डिब्बे में से मिली। कुम्मी ने घटना के बारे में अपनी डायरी में कब लिखा? तो बच्चों कब लिखा? सत्रह मई सन 2155 में। नेक्स्ट है कुम्मी की भूगोल विषय में रोज गलतियां क्यों हो रही थीं? तो इसका आंसर है मशीनी अध्यापक के भूगोल विषय की चक्की कुछ तेज रफ्तार पर थी, जिसके कारण भूगोल विषय में रोज उसकी गलतियां हो रही थीं। नेक्स्ट है रोहित को जो पुस्तक मिली थी उसमें किस प्रकार के स्कूल का वर्णन है? तो बच्चों रोहित को जो पुस्तक मिली थी उसमें सदियों पहले के स्कूलों का वर्णन है। नेक्स्ट है, कुम्मी को कौन पढ़ाता था? तो आंसर है, कुम्मी को मशीनी अध्यापक पढ़ाता था। नेक्स्ट है, वे दिन भी क्या दिन थे नामक विज्ञान कथा के लेखक कौन हैं? तो आंसर है, इसके लेखक हैं आइजक असिमोव। नेक्स्ट है, पाठ में मशीनी अध्यापक व स्कूली अध्यापक की चर्चा की गई है। आपको भी मोबाइल के द्वारा पढ़ाया गया है। अपनी समझ के अनुसार दोनों प्रकार की पढ़ाई में अंतर बताइए। तो बच्चों, मशीनी अध्यापक के द्वारा हम कैसे पढ़ते हैं? वीडियो के द्वारा। जबकि स्कूली अध्यापक हमें स्वयं पढ़ाता है। It means वास्तविक आमने सामने पढ़ते हैं, बिल्कुल वो हमें बोल कर पढ़ाते हैं। मशीनी अध्यापक सक्रिय शिक्षक होता है, केवल शिक्षक ही बोलता है और जो पढ़ने वाला विद्यार्थी है या बच्चा है वो केवल देखता है और सुनता है। जबकि जो स्कूली अध्यापक है वो सक्रिय शिक्षक होता है, उससे हम बातचीत कर सकते हैं। नेक्स्ट है खर्चीला। बच्चों, जो मशीनी अध्यापक है वो खर्चीला है कैसे? उसके लिए हमें फ़ोन की ज़रूरत होगी, तभी हम वीडियो देख पाएंगे। लेकिन जो स्कूली अध्यापक है वो कम खर्चीला है, उसमें केवल हमें फ़ीस देनी होती है, उसके लिए हमें कुछ खरीदने की आवश्यकता नहीं होती है। नेक्स्ट है मशीनी अध्यापक जो है, इससे हम तर्क वितर्क नहीं कर सकते, इसमें तर्क वितर्क नहीं होता है, केवल हम सुनते हैं और देखते हैं। लेकिन स्कूली अध्यापक के साथ हम बातचीत कर सकते हैं, तर्क वितर्क कर सकते हैं, जो भी हमें पूछना है कोई भी प्रश्न पूछ सकते हैं और जिसका समाधान हमें तुरंत मिल जाता है। लेकिन मशीनी अध्यापक के साथ हम ऐसा नहीं कर सकते हैं। बच्चों, आप रोजाना अपनी हिंदी की किताब से सुलेख के लिए कुछ कठिन शब्दों को लिखेंगे, उनका बार-बार लिखने का अभ्यास करेंगे और उनको याद करेंगे। संस्कारशाला, छोटी-छोटी पर बड़ी बातें। सोचने में अपना समय व्यर्थ मत कीजिए, अभी अपना कार्य प्रारंभ कर दें। खेल है अंत्याक्षरी, देश के प्रसिद्ध खिलाड़ियों कलाकारों के नाम पर। खाना पीना, टमाटर और प्याज की सलाद। गतिविधि है किन्हीं दस खिलाड़ियों की फ़ोटो का संग्रह कीजिए। बच्चों, आपको कोई भी दस खिलाड़ी जिन्हें आप जानते हैं, जो किसी भी खेल से संबंधित हैं, उनकी फ़ोटो को कलेक्ट करना है। उनकी फ़ोटो को फिर आप पेस्ट करेंगे और उनके नाम लिखेंगे कि वे किस खेल से संबंधित। तो बच्चों, जैसे कि यहाँ पर उदाहरण के लिए दिए गए हैं साइना नेहवाल जो कि बैडमिंटन की खिलाड़ी हैं, पीवी सिंधु ये भी बैडमिंटन की खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट है मैरी कॉम, बच्चों ये एक बॉक्सिंग की खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट है पीटी उषा जो कि एक धावक हैं। हॉकी के जादूगर कहे जाते हैं मेजर ध्यानचंद। नेक्स्ट पिक्चर में है मिल्खा सिंह, सचिन तेंदुलकर जो कि एक क्रिकेटर हैं। नेक्स्ट है सानिया मिर्जा जो कि टेनिस की प्लेयर हैं। कर्णम मल्लेश्वरी वेट लिफ्टर हैं और विश्वनाथन आनंद शतरंज के खिलाड़ी हैं।
दैनिक दिनचर्या, अपने माता पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करें, प्रतिदिन स्नान करें, खूब पानी पिएं और संतुलित आहार लें। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार बार धोएं। अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। भारत की स्वतंत्रता के पिछहत्तरवें वर्ष के अवसर पर की जाने वाली गतिविधि स्वतंत्रता सेनानियों की तस्वीरों का संग्रह कीजिए। तो बच्चों, जैसे कि यहाँ पर उदाहरण के लिए दिया गया है स्वतंत्रता सेनानी महात्मा गांधी, भगत सिंह, सुभाष चंद्र बोस। तो बच्चों, आप भी इसी तरीके से स्वतंत्रता सेनानियों की पिक्चर को पेस्ट करेंगे। बच्चों, आप अन्य स्वतंत्रता सेनानी जैसे कि चंद्रशेखर आज़ाद, राजगुरु, वल्लभ भाई पटेल, तो बच्चों किसी की भी यहाँ पर पिक्चर पेस्ट कर सकते हैं। बच्चों, यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.